साइराट, नाढ, आणी फैंड्री, हे असे कही सिने में आहे जन्सा नाओ घेतला नंतर, आपला सग्यायन ना एकस मानुस लक्षात रहातो, जाचा मुले हे सिने में बन लेत, आणी जाने अतीशे उत्तम दिगदर्श काची बुमी का पार पाडली हुती आचा, मते जन्सा न नागराज मंजूले. आता, नागराज मंजूले हे अंक्य नहीं का एक सिनेमा घेतल हैं, पुन्णा एकदाक ही स्टोरी, पुन्णा एकदाक ही प्लोट, ही स्टारकास्ड आनी अतिशे रौसान सग्ड़ काही दिशते, होए, मालाम हहीती हो तुम्हें सेले करीले का तुम्हाले गोष्टम हाईती हैगा कि यह सिनेमाचा आदीचा नाओ है फक्त बिर्याणी होता। पर्ण स्टोरी जशी जशी डिवेलप होत गेली त्याता हिश्वेबाने फाइनली यह मुवीचे नाओ ठरवनायात अला कि घर, बंदुक आने बिर्याणी। तीने ही शब्दान सा एक मेकांशी काही ही संबंद नहीं है दूर दूर पड़े। पड़ तरी सुधा असा नाओ देना मागे ना कि काय स्टोरी असा वी ना कि काय प्लोट असा वा यहाची उतकंठा हाता माला लाग लिए। आता, यहाँ सिनेमा मदे आकाश्ठो सर पूर्णा एक दा नागराज मंजुलें सोबत यहता है पड़ यहाँ नागराज मंजुलें ही फक्त दिखदर्शक न सून एक अभिनेता मुनों सुधै सिनेमाचा भाग बन लेला है आणि यहाँना सात देता है सयाजी शिंदे जे अतीशे उत्तम असे कलाकार आहे जे फक्त मराठी नहीं हिंदी नहीं तर साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री मदे सुधा उत्तम काम करता गेली कि तेक वर्ष आणि यहाँची फान फॉलोविंग ही प्रचंड जासता आही अनी ओकेय यहाँची शिंदे अतीतों पॉलीस ची ख्यूल दविंग ही ख करना मनृंज मंञोड रह चनगार ना आता बोलूड़ यह इंडस्या आंखिन कही मनोर अंज गोष्टिन घडल्द आता यहाँची शोटिंग सगला जंगला मदे जालए अनि हवा तर यू नो जे बॉलिवुड मदे केला जाते की कुटे जंगल की वासा काई सीन असला की फक्ता सेट लावला जातो अनि एक फेक जंगल बनावला जाता पर अफकोस नागराज मंजुरे सर आहे ता मुले सगय कसर रौ अनि रियल असता मनुनाच हे संपूर्णा फिल्म चाशूट साधरान पासश्टरते सतर दिवसाथ आटोपना ताले पड़ या संपूर्णा फिल्म चाशूट हे रियल जंगला मदे शूट केलेला आहे इते कुटले प्रकार ची हॉस्पिटालिटी नाओती मन जे होटेल चा रूम्स नाओता वैनिटी वैन नाओती कही नाओता टेंट्स मदे राहून, जमी नीवर खाली बसून, अगदी जंगला मदे बसून, जेवन करून हे सगल शूट असा या पद्धती ने ताननी केलेला आहे कि ते अतला प्रेम आणी डेडिकेशन किती असावा है अपला सागयान ना करता बाकिया सिनेमा चे अंकी नेक महतोची गोष्ट अशी, ये हर हर महा देव, हाँ पैन इंडिया रिलीज होना रहा है यंदा चा वर्षी चाग सिनेमा होता, बरोबर जो तबल पास लेंगवज़ोस मदे रिलीज जाला होता, पर्ण हाजो सिनेमा है मराठी, हिंदी, तमिल आनी ते लगो, अशा तबल चार भाषान मदे पैन इंडिया रिलीज होतो है जी स्टूडियोस ने खर्या अर्थाने माला सवाटता कि हाँ पायंडा उचल है कि आता बाबारे एक सांगले लेवल ला घ्योन जाना गर्जेस है मराठी सिनेमा स्टूश्टिया अशा डिजी स्टूडियोस जितका आबार मानावत इतका कमी है सो नागराज मंजूडिया अनी जी स्टूडियो यांचा कडून हा घर बंदुकानी बिर्यानी हा सिनेमा नकी कदी एनारे अध्या पप्ला डेट माहिती नहीं है पण या सिनेमा चा अक्शन कोरियोग्राफिय बदल जरका बोला है जारतर फार प्रोमिसिंग वाटता है सगल थोड़ा नवीन वाटता है करनका हे फक्ता बॉलिवोड आनी वेप सिरीज में ओटेटी प्लाटफोरम वरती आपन पाहिले पड़ा ते मराटी सिनेमा मदे सुधा होता है अक्शन कोरियोग्राफर मणूं तरना खास बोला होना तालो होता या सिनेमा साथी आनी ओवराल सगड टीजर बगून खूब खूब प्रोमिसिंग वाटता है आकाश ठोसर नागराज मंजुए दोगे नवीन लूक मदे अपलाला दिस्ता ती तुन मागया पंटाना कदीच या लूक मदे बगित लना होता आनी जरकां बैग्राउंड म्यूजिक बदल बोलाया जाला तर मंजे टीजर ची सुरूवा तैना ती मन जिंगते है लिटरली या संपुर्ण टीजर ला पाता है कि कुटे तरी नक्सल वाधी एरिया मदे पूलीस अने डाकून मदली जी मुटबेड असते कि वा जो पाठलाग असतो कि वा ती सगी गोश्ट आपले इते बगाला मेलना रहे पर नक्की बिराणी अचत तो गिवनेल तो परेंटर स्टेटियो पीस आउट